हेलो डियर, मैं भूतेश आपका e1 coaching center YouTube channel पर बहुत बहुत वेलकम करता हूँ। उम्मीद है कि इससे पहले जो मैंने आपको वीडियो डाली थी उससे आपका काफ़ी बेनिफिट हुआ होगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो डाली थी, ये CGL 2022 Tier 1 की मैथ की Toughest Shift हमने सोल्व की थी, और आप एग्ज़ाम में कैसे उसको सोल्व करेंगे, कैसे टैकल करेंगे, ये वीडियो मैंने डाली थी। तो अभी हम क्या करेंगे, इस वीडियो के अंदर हम सेकंड Toughest Shift जो है उसे सोल्व करेंगे, ठीक है। और इन चीज़ों का जो मेन पर्पज़ है वो आप जान लो। मेन पर्पज़ क्या है, देखो ये मैंने Toughest Shift सोल्व करी थी, अब मैं सेकंड Toughest Shift हम इस वीडियो के अंदर सोल्व करेंगे। आपका पेपर ऐसा ही आता है, सालों साल ऐसा आता रहा है। कभी कभी क्या होता है, किसी साल थोड़ा सा मुश्किल आ जाता है, किसी साल थोड़ा सा ईजी आ जाता है, दोनों तरफ आता है, मुश्किल भी आता है, ईजी भी आ जाता है। किसी साल थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड आ जाता है, वो फिर मुश्किल कैटेगरी में उसको हम डाल सकते हैं। तो कुल मिलाकर एसएससी के लिए ये एक आम पेपर है, हर साल वो कंडक्ट करता है, वो बहुत सारे पेपर कंडक्ट करता है, उनमें से एक पेपर आपका भी है, आपके लिए खास है, एसएससी के लिए आम है। तो जैसा आता रहा है मोस्ट प्रोबेबली 99% वो वैसा ही देंगे। तो वो कैसा आता है, आपको कैसे उसको टैकल करना है, वो आप इस वीडियो के अंदर सीखोगे बहुत ही अच्छे से, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होएगा अगर आपने बढ़िया तैयारी की है, डिसेंट तैयारी की है, एवरेज तैयारी, और आप इस वीडियो के अंदर मेरी बातों को फॉलो करते हैं तो हो ही नहीं सकता कि आपका प्री ना निकले। इतनी पावरफुल वीडियोस हैं ये, अगर आप चीज़ों को समझ जाते हैं, और ना समझें तो फिर तो क्या ही कह सकते हैं भाई। तो मेरे भाई आपने, और हाँ, अगर 1% अनएक्सपेक्टेड पेपर भी आ जाता है, ये तो सारा ये है कि 99% ऐसा ही पेपर आएगा, 1% अनएक्सपेक्टेड पेपर भी आ जाता है तो मैंने आपको बताया है शेडो मॉक्स देने हैं, अनएक्सपेक्टेड के लिए तैयार रहना है। अनएक्सपेक्टेड आएगा तो उस बंदे को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होएगा जो अनएक्सपेक्टेड के लिए तैयार था, उसको काफ़ी फ़ायदा होएगा, उसको नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा होगा। क्यों? क्योंकि वो अपनी शिफ्ट में जैसा वो परफॉर्म करता उससे ज़्यादा परफॉर्म करेगा। क्यों? क्योंकि वो अनएक्सपेक्टेड के लिए तैयार था। ठीक है भाई, अब स्टार्ट कर दें। पेन और नोटबुक ले आओ। इन शिफ्ट को सॉल्व करते हुए आपने दिमाग में क्या रखना है, आपने दिमाग में 1% भी ये चीज़ नहीं रखनी कि एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए मुझे कितना टाइम लगा। नहीं, हम सिंगल क्वेश्चन का टाइम कीप नहीं कर सकते। इन क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए टाइमर को तो हटा ही दो। मैं आपको ये नहीं दिखाना चाह रहा कि कितने कम टाइम में हम क्वेश्चन को कर रहे हैं। हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि कितने क्वेश्चन को करने की आपकी नॉलेज है। जब आपको पता चलेगा कि मैं Toughest Shift के अंदर 21-22 कर सकता हूँ, 20 कर सकता हूँ, सेकंड Toughest Shift के अंदर मैं 20 प्लस 23 प्लस कर सकता हूँ, जितने भी आप कर सकते हो अलग अलग कैटेगरी में है। तो जो एवरेज शिफ्ट है, जैसे ये जो शिफ्ट है वो जो Toughest Shift थी, जो पहले वाली वीडियो थी उसमें शायद 28 एवरेज मार्क्स थे, इसमें शायद 27 थे। पहली टॉप 3 Toughest Shift में 27-28 ही एवरेज मार्क्स थे। तो आपको लगेगा कि देखो Toughest Shift में मैं एवरेज मार्क्स से कितना आगे हूँ। तो अगर मैं अपनी इस नॉलेज को एफिशिएंटली यूज़ करूँ एग्जाम में, गलत डिसीजन ना लूँ, तो मैं बढ़िया मार्क्स स्कोर कर सकता हूँ। और ये क्या कोई झूठा मूठा कॉन्फिडेंस दे रहा हूँ मैं? मैं नहीं दे रहा झूठा मूठा कॉन्फिडेंस। एक्चुअल में आया हुआ पेपर, ये डेट देख लो, पिछली वीडियो में भी डेट थी कि कौन से वाली शिफ्ट है, ठीक है, एक्चुअल आई हुई शिफ्ट उठा कर ला रहा हूँ। तो दोस्त दो चीज़ें होती हैं, एक तो नॉलेज हो गई, प्रैक्टिस हो गई, हमने स्किल डेवलप कर लिया, नॉलेज ले ली, बहुत सारी प्रैक्टिस कर ली। अब मैं किस माइंडसेट के साथ एग्जाम में जा रहा हूँ वो मैटर करता है, मैं वो स्किल वहाँ पर दिखा पाऊँगा कि नहीं। तो वो माइंडसेट तैयार किया जा सकता है, जो तैयार किया जा सकता है कुछ दिनों में। स्किल तैयार करने के लिए तो 5-6 महीने, 7-8 महीने, 1 साल, इतना टाइम लगेगा, depending upon your IQ, your interest. लेकिन ये माइंडसेट तैयार करने के लिए मेरे को 2-3 वीडियो काफ़ी हैं, अगर आप मेरी बातों को फॉलो करें तो। ठीक है जी, ओके जी। तो कभी भी टाइम कीपिंग नहीं करनी है एक एक क्वेश्चन की, जस्ट आपने ये ध्यान देना है कि क्या आप क्वेश्चन का राइट डिसीजन ले पा रहे हो कि नहीं। राइट डिसीजन क्या मतलब, क्वेश्चन को देखते ही सबसे पहला स्टेप, स्टेप होगा कि हम बहुत ही शांति से क्वेश्चन को पढ़ें और समझें। ये दो काम होते हैं, अगर स्पीड में पढ़ोगे तो समझ नहीं पाओगे। पढ़ना और समझना होता है सोल्व करने के लिए, तो इसका मतलब शांति ज़रूरी है, बिना हड़बड़ाहट के। धुक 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 होएगी, बट अलर्ट रहना, अवेयर रहना, शांति से पढ़ने की कोशिश करनी है। यही तो है गेम, माइंड को कंट्रोल करते हुए राइट डिसीजन ले पाना। और क्वेश्चन को देखते ही आप सिर्फ दो में से एक डिसीजन लेंगे। नंबर 1, आप, आपको ये पता लगेगा कि ये क्वेश्चन तो मुझे आता है, ये तो ऐसे होएगा, तो आप उसको अभी कर देंगे। और दूसरा डिसीजन है, आप उस क्वेश्चन को बाद में करेंगे। अब क्वेश्चन को बाद में कब करेंगे देखेंगे, जब भी करेंगे, अभी नहीं कर रहे, बस ये है। हाँ, कई क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको आते हैं बट आपको लग रहा है कि ये लेंदी पड़ेगा, या फिर आपको आते नहीं हैं लेकिन आपको पता है कि यार थोड़ा कुछ मिसिंग है बट मैं इसको फॉर श्योर कर लूँगा इस क्वेश्चन को। तो उस क्वेश्चन को आप क्या करेंगे, उसको मार्क फॉर रिव्यू कर देंगे। क्यों? क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली आप उस क्वेश्चन को कर लेंगे। तो राउंड 1 में हम इन क्वेश्चंस को करेंगे, फिर हम मार्क्ड फॉर रिव्यू वाले क्वेश्चन को करेंगे, फिर हम बाकी क्वेश्चन को करेंगे। ये पैटर्न चलता है एग्जाम में। तो हमें क्या देखना है पेपर के एंड में कि कितने, अ, क्वेश्चन मैं कर पाया, और अभी वीडियो के थ्रू क्या प्रैक्टिस करनी है, इन दो स्टेप की प्रैक्टिस करनी है।
ठीक, इन चीज़ों की प्रैक्टिस कराने के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो मेरे दोस्त बिल्कुल रिलैक्स हो जाओ, पेन और नोटबुक उठाओ, ठीक है। ये सेकंड Toughest Shift है, इसमें आप बहुत बढ़िया, खुद की उम्मीद से ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करोगे, बिलीव मी, क्योंकि डर का धंधा बहुत चलता है, है? तो बच्चों को पता भी नहीं होता कितने उनके अंदर स्किल है, क्या वो कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों की मिलावट से ये पेपर क्लियर होते हैं। मैंने साढ़े चार महीने में कैट का जो एग्ज़ाम है उसके अंदर 98.74 परसेंटाइल ली थी, जबकि उसके अंदर इंग्लिश अलग ही लेवल की आ रही थी, उतनी स्ट्रांग नहीं थी मेरी। साढ़े चार महीने जब मैं कोचिंग में गया और जब पेपर हुआ, उनके बीच का वक्त बता रहा हूँ। मैं ये नहीं बोल रहा मैंने बाद में सीरियस तैयारी शुरू करी थी, पहले दिन जब मैंने कदम रखा और जब जिस दिन पेपर था, ठीक है, उनके बीच का टाइम मैं बता रहा हूँ बिल्कुल। और उससे पहले किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी ऐसे नहीं की थी मैंने इस तरीके से कि मान लो मैंने CGL की कर ली हो फिर कैट की तैयारी करने गया तो फिर तो पहले ही तैयारी थी, ऐसा नहीं था, फ्रेश तैयारी कर रहा था, राइट गाइडेंस, राइट चीज़ें, और मैंने भी बहुत ज़्यादा मेहनत करी थी, इन चीज़ों के थ्रू पेपर क्लियर होता है। तो अब मैं स्टार्ट हो जाऊँ, माइंड सेट थोड़ा सा बिल्डअप हुआ होगा, रिलैक्स रिलैक्स, टेंशन नहीं लेनी, रिलैक्स, मज़े में करेंगे, टाइम कीपिंग तो करनी ही नहीं है, वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को सोल्व करना है, है? अभी कर सकते हो या बाद में, सिर्फ ये देखना है। तो चलिए जी अब मैं स्टार्ट करता हूँ, पेन और नोटबुक लेकर अभी करना स्टार्ट करो। हर एक क्वेश्चन को वीडियो पॉज करके शांति से पढ़ोगे, ठीक है, उसके बाद आराम से समझोगे, हैं, और फिर आप देखोगे कि आप अभी कर सकते हो या नहीं। मैं भी क्वेश्चंस को स्किप करते हुए चलूँगा, जो मुझे लगेगा कि स्टूडेंट स्किप करेंगे। देखो, find the number of common tangents if R one plus R two is equal to C one C two with usual notations. Okay, R one और आर टू जो है ये रेडियस हैं सर्कल के, और C one C two are R one R two and C one C two are radii and centre, ठीक है। तो दो सर्कल हैं, तो देखो दोस्त, दो सर्कल जब एक दूसरे को टच करते हैं तो मान लो ये इसका रेडियस है आर वन और ये इसका सेंटर है, ये इसका रेडियस है आर टू। दो सर्कल जब अपने एक दूसरे को टच करते हैं तो R one plus R two is equal to C one C two, उनके सेंटर्स के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो R one plus R two के बराबर होता है। इसका मतलब क्या है, उसने आपको ये बताया है इस चीज़ के थ्रू कि सर्कल एक दूसरे को टच कर रहे हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम मेरे ख्याल आप कर लोगे इस क्वेश्चन को, मैं ये मान रहा हूँ, ठीक है। तो अब उसने पूछा क्या है, नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट्स। तो दो सर्कल जो एक दूसरे को टच कर रहे हैं उनके बीच में कितने कॉमन टेंजेंट होते हैं, उनके बीच में तीन कॉमन टेंजेंट होते हैं दोस्त। एक तो ये वाला, और जिन जिन कंसेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी ना बताने की वो मैं बताते हुए चलूँगा आपको, और एक ये वाला, ठीक है। तो आंसर विल बी थ्री।
चलो अब इससे रिलेटेड बाकी के कंसेप्ट मैं आपको बताता हूँ। Let me tell you the बाकी के कंसेप्ट। देखो दो चीज़ें इसके अंदर हैं। नंबर वन, पहले उसने हमें ये बताया है कि जो दो सर्कल हैं सी वन सी टू, जो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर है वो R one plus R two के बराबर है। देखो अगर दो सेंटर एक दूसरे से दूर होंगे ऐसे, ये उस सी वन है, ये सी टू है, तो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर जो है वो R one plus R two से ज़्यादा होगा। क्या सर हमें ये रटना है? क्या मैं ये रट के बैठा हूँ? नहीं, रट के नहीं बैठा हूँ। सिंपल सी बात है ना भैया, ये जो एक्स्ट्रा का पोर्शन बच तो गया, सी वन सी टू में तो एक्स्ट्रा पोर्शन काउंट हो रहा है, आर वन सिर्फ इतना है, आर टू सिर्फ इतना है, है ना। अगर ये दोनों सर्कल एक दूसरे को टच कर रहे हैं तो इसका मतलब ये हमने देख लिया है ये वाला केस, तो ये मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट, अगर ये दोनों सर्कल एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, अब आप मान गए होंगे, जान गए होंगे कि सी वन सी टू जो है, बिकॉज आर वन ये पूरा है और आर टू ये पूरा है, आर वन आर टू को जोड़ेंगे तो सी वन सी टू से ज़्यादा ही हो गया, ये वाला पोर्शन ज़्यादा बार काउंट हो जाएगा, यानी कि R one plus R two is greater than C one C two. क्या हमें ये रटने की ज़रूरत है? बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर दो सर्कल एक दूसरे को इंटरनली टच कर रहे हैं, ये इस वाले का सेंटर है, ये इस वाले का सेंटर है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हो गया आर वन, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा हो गया आर टू, ठीक है जी, ये सी वन, ये सी टू, तो C one C two is equal to R, देखो ये है C one C two, R two minus R one, R two minus R one. तो जब डिस्टेंस बिटवीन सेंटर दोनों रेडियस के डिफरेंस के बराबर हो या दोनों रेडियस के सम के बराबर हो, तो यानी कि वो टच कर रहे हैं एक दूसरे के, चाहे डिफरेंस के बराबर हो या सम के बराबर हो, वो एक दूसरे को टच कर रहे हैं। अगर सम के बराबर है तो बाहर से टच कर रहे हैं, अगर डिफरेंस के बराबर है तो अंदर से टच कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या सर हम इन चीज़ों को रटें? नहीं दोस्त, आप पेपर में जब इसको बनाओगे तो आपको तुरंत पता लग जाएगा। आप इनको समझो, अभी जो मैं बता रहा हूँ नोट्स में कहीं ना कहीं आप लिख सकते हो, अभी आप इनको बस समझो। नेक्स्ट जो उसने कंसेप्ट यूज़ किया है, उसने ये बता दिया कि सर्कल हैं कैसे, कि, कि टेंजेंट कितने बनेंगे। अगर ऐसे सर्कल हो, ऐसे सर्कल हो तो वो भी कर लेते हैं। देखो अगर दो सर्कल एक दूसरे को टच नहीं कर रहे तो वो कुल मिलाकर चार टेंजेंट हम खींच सकते हैं, दो तो डायरेक्ट टेंजेंट और दो ट्रांसवर्स टेंजेंट, ठीक है भाई।
ओके, अगर ये दोनों सर्कल एक दूसरे के पास आ जाएं, ऐसे एक दूसरे को टच कर दें, तो फिर हम तीन ही टेंजेंट खींच पाएंगे। दो तो ये वाले, जैसा कि इस क्वेश्चन में केस था। अगर ये एक दूसरे को काट दें और ज़्यादा पास आ जाएं तो हम दो ही टेंजेंट खींच पाएंगे सिर्फ ये। क्या सर हमें ये रट के रखने हैं? क्या मैं रट के रखता हूँ कि इंटरसेक्टिंग सर्कल्स कितने टेंजेंट खींचेंगे? दो। मैं ऐसे रट के थोड़ी रखूँगा, इंटरसेक्टिंग दो ही खींचेंगे, है ना। देखो कैलकुलेटर, कंप्यूटर, मोबाइल फ़ोन ले जाना अलाउड नहीं है एग्जाम में, दिमाग ले जाना तो अलाउड है। तो फिर रटने वाली चीज़ों को रटेंगे, ये थोड़ी है कुछ भी रट लेंगे। जब ये एक दूसरे को काटते हुए अगर एक सर्कल दूसरे के बिल्कुल ही अंदर घुस जाए ऐसे, तो एक ही टेंजेंट, यानी कि अंदर से टच करे तो एक ही कॉमन टेंजेंट खींच सकता है। अगर ये सर्कल बिल्कुल ही अंदर घुस गया भाई, ये टच भी नहीं कर रहा, तो एक भी टेंजेंट नहीं खींच सकते, कॉमन टेंजेंट एक भी नहीं होगा। क्लियर है? ओके, आगे बढ़ जाऊं तो मैं बीच में आपको कंसेप्ट बताऊंगा, बीच में रोकूंगा, बातें समझाऊंगा, ठीक है। तो इसीलिए टाइमर मत रखो, टेंशन मत लो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से पहले वाला क्वेश्चन डूएबल था, एक आधे स्टूडेंट के हिसाब से हो सकता है ये लगे कि शायद मैं ना कर पाऊँ, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको स्किप कर सकते थे, नेक्स्ट राउंड में फॉर श्योर कर लेते आप। अगर आप 25 क्वेश्चन में से, अगर आप 25 क्वेश्चन में से 15 भी कर लेते हैं राउंड वन में, कितने भी कर लेते हैं, 15, 16, 14, जितने भी, वैसे 15 तो कर ही लेने चाहिए, 15 के आसपास कर लेने चाहिए। तो क्या है, आपके ऊपर से एक बर्डन सा हट जाता है कि काफ़ी क्वेश्चन तो हो गए, 10 क्वेश्चन बचे हैं, इसमें से मैं 5 भी कर दूंगा तो कितने हो जाएंगे, 20 हो जाएंगे, 7 भी कर दिए तो 22 हो जाएंगे, एक बर्डन हट जाता है। इसीलिए क्वेश्चंस को पढ़ेंगे शांति से, समझेंगे, या तो स्किप कर देंगे 3-4 सेकंड में, या उसको कर लेंगे। करने का होगा तो कर लेंगे, नहीं तो स्किप कर देंगे। ये डिसीजन फास्ट लेना है, जो आप सोल्व करते हो वो फास्ट करने की जरूरत नहीं है, डिसीजन फास्ट लेना है। डिसीजन लेने में टाइम लगाते हैं, फालतू के क्वेश्चन पर टाइम वेस्ट करते हैं स्टूडेंट वहां पर जाकर। ये देखो जी, पढ़ो और समझो, प्यार से करना है, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी। Which of the following pairs of non zero values of P and Q make 6 digit number this divisible by both 3 and 11। अच्छा, ये दोनों से डिविजिबल है, 3 और 11 से, तो एंड में 0 है तो इसको तो मैं इग्नोर मारूं, क्योंकि ये वाला नंबर अगर डिविजिबल हुआ तो ही ये डिविजिबल होगा। 0 चाहे हम कितनी भी जोड़ लें, ये वाला नंबर डिविजिबल होना चाहिए। ओके जी, अब 3 और 11 की डिविजिबिलिटी चेक करनी है, तो पहले मैं 3 की करूँगा क्योंकि ईजी है थोड़ी सी, तो ठीक है। तो मैं जो भी 3 से डिविजिबल है उनको मैं काट दूंगा। 6 को मैंने काट दिया, 7 और 4 11, 11 को 3 से भाग करूंगा तो 2। पी और क्यू की ऐसी वैल्यू आनी चाहिए कि उनके सम को 2 में जोड़ूं तो 3 से भाग हो जाए। देखता हूँ, 2 और 2 4 और 2 6, पॉसिबल। 5 और 4 9 और 2 11, नॉट पॉसिबल। 4 और 2 6 और 2 8, नॉट पॉसिबल। 5 और 2 7 और 2 पाँच और दो सात और दो नौ पॉसिबल, ये दो पॉसिबल हैं। अब हम क्या करेंगे, अब मैं दो और दो को चेक करूंगा, उत्तर हुआ तो इसी को मार दूंगा टिक ग्यारह की डिविजिबिलिटी के लिए, नहीं तो डी को मार दूंगा। तो ठीक है, दो और दो को चेक कर रहा हूँ, सिक्स सेवन फोर दो और दो, दो और चार छः और छः बारह, सात और दो नौ, क्या ये डिविजिबल है ग्यारह से? नहीं, जो डिफरेंस है इनका ग्यारह का मल्टीपल या जीरो होना चाहिए, तो नॉट पॉसिबल, उत्तर इज ऑप्शन डी। एग्जाम में कैसे करेंगे ऐसे, ठीक, क्लियर है मेरे दोस्त? पाँच और दो रख के देख लोगे तो ये हो जाएगा डिवाइड। अब मैं आगे बढ़ूँ, डूएबल है। अगर आप अपने दिमाग को शांत नहीं रखेंगे, शांत रखना भी एक कला है, है ज़िंदगी में बहुत सारी जगह काम आएगी। अगर आप अपने दिमाग को शांत नहीं रखेंगे तो जो आपके दिमाग की एफिशिएंसी है, जो इसकी स्किल है, उसका उपयोग नहीं कर पाएंगे, है ना। जो हमने स्किल इकट्ठी कर ली, अगर हम उसी का उपयोग नहीं कर पाएंगे तो क्या फ़ायदा। बच्चों को लगता है कि उस दिन एग्ज़ाम में जाकर कुछ मुझे स्पेशल परफॉर्म करना पड़ेगा, नहीं, जो आप नॉलेज और स्किल लेकर गए हो बस वही दिखानी है, सिर्फ उतना काम कर लो कि वो दिख जाए, आपको कुछ एक्स्ट्रा कैलकुलेटिव एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं करनी। जितनी तैयारी करी है उतना दिखाने की प्रैक्टिस कर लो, मोर देन एनफ। ठीक है जी। देखो, a policeman saw a thief from a distance of 450 meter, ठीक है। When the policeman started chasing him, the thief also started running. The ratio of speed of the thief to the policeman is seven is to eight. After running, how much distance can the policeman catch the thief? तो मान लो ये थीफ था, ये पुलिसमैन था, ठीक है, तो ये थीफ की तरफ भागेगा ऑफ कोर्स, ठीक है, ऐसे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जाकर इसने इसको पकड़ लिया थीफ को, ठीक है। तो मुझे एक बात बताओ, दोनों इकट्ठे भागे थे, थीफ उधर भागा, पुलिसमैन उधर भागा, जी हाँ दोनों इकट्ठे भागे थे। तो थीफ ने यहाँ से यहाँ तक जाने में जितना टाइम लिया उतना ही टाइम पुलिसमैन ने यहाँ से यहाँ तक जाने में लिया, ठीक है, तो सेम टाइम लिया दोनों ने, डिस्टेंस अलग अलग ट्रेवल किया पर दोनों इकट्ठे भागे ऐसे, जी हाँ। तो अगर टाइम सेम है तो जिसकी जितनी ज़्यादा स्पीड वो उतना ही ज़्यादा भाग लेगा। जो भी इनकी स्पीड का रेशो है वही इनके डिस्टेंस का रेशो है। किसी की डबल स्पीड है तो डबल दूर भाग जाएगा। तो थीफ ने जो डिस्टेंस कवर किया अगर वो सात यूनिट है तो पुलिसमैन ने जो डिस्टेंस कवर किया वो आठ यूनिट है, हाँ जी। तो यानी कि ये जो इनके बीच का गैप है ये एक यूनिट है। तो एग्जामिनर ने ये बताया है कि जो एक यूनिट की वैल्यू है that is equal to four fifty, और वो पूछ रहा है कि सात यूनिट की वैल्यू कितनी है। चोर जो है वो भागा कितने था, चोर निकल के भागा जो है वो कितनी दूर भागा, तो सात से गुणा करते हैं, सात पंजे पैंतीस, तीन सात चौके अट्ठाईस और तीन इकतीस, थ्री वन फाइव जीरो, लेकिन ये किलोमीटर में पूछ रहा है तो three point one five, option D.
देखो मेरे को पढ़ाते हुए हो गए हैं भैया सात आठ साल, तो क्या है कि अगर मैं राउंड वन के अंदर आपको बीस क्वेश्चन करके दिखाऊंगा तो हो सकता है आप सोलह ही करो, आप पंद्रह ही करो, आप अठारह ही करो या आप बीस ही करो। राउंड वन के अंदर ज़्यादा क्वेश्चन करने का मतलब ये नहीं है कि आप बहुत इंटेलिजेंट हो, सिर्फ ये है कि आपने ज़्यादा क्वेश्चन करना डिसाइड किया है। तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करने भी डिसाइड नहीं कर रहे, अगर एक आधा क्वेश्चन अनकंफर्टेबल कर रहा है तो छोड़ देना है। तो एक आधा क्वेश्चन अगर आपको लगे कि मैं ये नहीं कर पाता राउंड वन में और मैंने कर दिया तो दिल नहीं तोड़ना है, कोई दिक्कत नहीं, आप कर लोगे, है ना, थोड़ा ऊपर नीचे चलता है। The length of the side of a cube is 5.6 centimetre. एक क्यूब है उसकी side. What is the volume of the largest sphere that can be taken out of the cube? बंदे ने क्यूब के अंदर सफियर रख दिया, तो क्यूब के अंदर अगर सफियर रखे तो हमें इनकी वो पता होनी चाहिए क्या रिलेशन, कि क्यूब के अंदर सफियर रखोगे तो क्यूब की जो साइड है और सफियर का डायमीटर है वो सेम होंगे। देखो आजा भाई, ये देखो, इसे आप बहुत ही अच्छे से विजुलाइज कर पाओगे। देखो ये क्यूब की जो साइड है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इतनी ही दूर में ये आया हुआ है गोला, तो क्यूब की साइड और गोले का जो डायमीटर है वो सेम है। तो आपको ये डायग्राम नहीं बनाना, इतना अच्छा आप बना भी नहीं पाएंगे, ठीक है। आपको ये डायग्राम नहीं बनाना, आपको ये पता होना चाहिए, दिमाग में विजुलाइज करने के एबल होने चाहिए, फिर हम क्वेश्चन को कर देंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। उसने क्या पूछा है, उसने पूछा है कि गो, बड़े गोले का आयतन बताओ, सबसे बड़ा गोला जो हम निकाल सकते हैं। अब ये पॉइंट में है आपका, अगर आपको ये लग रहा है कि ये कैलकुलेटिव होएगा तो मार्क कर दो, अगर ये लग रहा है नहीं मैं कर लूँगा तो कर लो, ये ठीक है। तो मैं कर रहा हूँ इस क्वेश्चन को। तो गोले का आयतन होता है four by three pi r cube, radius चाहिए मुझे। तो भैया जो क्यूब की साइड है वो डायमीटर है, यानी कि डायमीटर है 5.6, तो रेडियस हो जाएगा 2.8, तो 2.8 को तीन बार लिख दूंगा। हमें इतने ही प्यार से करना है, ठीक है। तो सात चौके अट्ठाईस, उसके बाद कुछ कट रहा है, काटने को मैं चार से काट सकता हूँ, बट मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं पॉइंट लगा पाऊँ ईजिली, ठीक है। तो कुल मिलाकर मैं अब ऊपर वालों को मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करने में बिल्कुल भी घबराना नहीं है। अट्ठाईस का स्क्वायर है सेवन एट्टी फोर, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मेरे पास क्या क्या है देखो, ये बाईस है, इसमें से मैं ग्यारह एक दो निकाल ले रहा हूँ, क्यों? क्योंकि ग्यारह से मल्टीप्लाई करना मेरे को ईजी लगता है, ठीक है। यहाँ से दो उठा के मैंने इसको दे दिया, एक बार मैं इसको आठ से गुणा करूँगा, एक बार मैं चार से गुणा करूँगा, ठीक है। तो चलो आठ चौके बत्तीस, आठ आठ चौंसठ और तीन सड़सठ, आठ सात छप्पन और छः बासठ, ठीक है। मैंने आठ से कर दिया है इसको गुणा, अब मैं चार से गुणा करूँगा, फिर मैं ग्यारह से गुणा कर दूंगा। चार दूनी आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, चार दूनी आठ और दो दस, चार छः चौबीस और एक पच्चीस। अब मैं ग्यारह से गुणा करूँगा, आठ आठ और आठ सोलह, आठ और एक नौ, पाँच सात दो। अब नीचे एक तो तीन है और ऊपर से तीन जीरो हैं, तो जो तीन जीरो हैं इनके लिए मैं तीन के बाद पॉइंट लगा दे रहा हूँ, या मैं बाद में लगा देता। अब मैं देख रहा हूँ तीन में सत्ताईस, ठीक है, पाँच आ गया, तीन एक कम तीन, इक्यानवे पॉइंट समथिंग उत्तर आएगा, तो उत्तर इज इक्वल टू ऑप्शन है। ठीक, क्लियर है भाई? Are we good? तो फ़ायदा कब है हड़बड़ा कर करने में, भाग भाग के ऐसे लिखने में, side is equal to diameter diagram बनाने में नहीं, उसमें नहीं है फ़ायदा। आपने एनफ तैयारी की है चीज़ों को समझने के लिए, तो ब्रेन को यूज़ करो, रिलैक्स करो, डिसीजन बढ़िया लो, बस डिसीजन गलत नहीं लेना कि जिस क्वेश्चन को करना नहीं चाहिए था उसको नहीं करना। क्वेश्चन छोड़कर नुकसान नहीं होता, क्वेश्चन करके नुकसान होता है, पता है आपको? क्योंकि गलत क्वेश्चन कर दें तो जो करने लायक क्वेश्चन है उनके लिए टाइम नहीं बचता, और एक आधा क्वेश्चन तो ऐसा आएगा जो आपका ज़्यादा टाइम खा सकता है, जो आप बेस्ट वे से नहीं कर पाओगे, तो उसको पहचानना है, वो आपका दुश्मन है, आपका टाइम ख़राब करेगा, तो दुश्मन के मुंह नहीं लगना, नहीं तो कुछ दोस्त छुट जाएंगे। ठीक, The curved surface area of the sphere is this, find the volume of the sphere. तो सिंपल है, कर्व्ड सरफेस एरिया गिवन है, इजीली हम कर सकते हैं। तो सफियर का curved surface area four pi r square is equal to one fifty four, easily कर लेंगे भाई, बाईस सात एक सौ चौवन, तो आर की वैल्यू हो जाएगी, आर स्क्वायर में दो सात हैं तो मैंने एक सात लिखा, और चार इधर जाएगा तो मैंने चार का स्क्वायर रूट दो लिखा। अब मुझे निकालना है जी वॉल्यूम, तो फोर बाई थ्री। अब ये जो क्वेश्चन है बहुत ही बेसिक बेसिक क्वेश्चन है, इनको देख कर ये मत बोलना कि कैसा पेपर ले आए सर, सेकंड Toughest Shift है, मैंने नहीं बनाई सेकंड टफेस्ट, सारे एस्पिरेंट ने मिलकर बनाई है, उन्हीं के कम नंबर आए हैं इसमें, ठीक है। हाँ तो आप देख लो, आप इन्हीं में परफॉर्म नहीं कर पाते हो एग्जाम में जाकर, क्यों? यहाँ का गेम है, ठीक है। प्रैक्टिस चाहिए है, नॉलेज चाहिए है, लेकिन उसके बाद माइंड सेट चाहिए है, और उसी के लिए वीडियोस बना रहा हूँ आपके लिए। तो four by three pi r cube, इन्हीं दो तीन दिनों में काफ़ी इंप्रूवमेंट हो जाएगी आपकी। सात से सात गया, दो दो से चार गया, एक दो से ये ग्यारह पर जाएगा, ठीक है। तो ये सात तो सात उनचास हो गया, नौ चार और नौ तेरह और पाँच, क्या तीन से कट रहा था क्या? नहीं कट रहा। तीन एक कम तीन, तीन में सत्ताईस, तीन में सत्ताईस, गलत कर दिया क्या यार? तीन एक कम तीन, तीन सात इक्कीस, तीन में सत्ताईस, वन सेवेंटी नाइन, ऑप्शन बी, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट।
पॉज करके प्यार से करो। If x plus one by x is equal to minus fourteen and x is less than minus one, what will be the value of this? Okay, तो मैं एक स्टूडेंट की तरह करता हूँ। तो ये अगर हमें निकालना है तो ये होएगा, जब भी इसकी इवन पावर्स आती हैं जैसे x four minus one by four और बीच में नेगेटिव आता है, तो हमें हमेशा a square a square minus b square वाला फॉर्मूला ही यूज़ करना पड़ता है हमेशा, उसको a plus b a minus b में तोड़ना पड़ता है हमेशा। तो इसको मैं तोड़ूंगा ऐसे, ठीक है। तो x plus one by x मेरे पास है माइनस फोर्टीन और x minus one by x मुझे निकालना है, ठीक है। तो x minus one by x और x plus one by x में क्या रिलेशन होता है, x minus one by x का जो स्क्वायर है वो इसके स्क्वायर से फोर छोटा होता है। ये क्या है, ये है माइनस फोर्टीन, तो इसका स्क्वायर क्या होएगा वन नाइन्टी सिक्स, उससे चार छोटा होता है, यानी कि अंडर रूट वन नाइन्टी टू, ठीक है, क्लियर है। अब आप इसकी वैल्यू निकाल दोगे अंडर रूट वन नाइन्टी टू की, ये क्या है चौबीस आठे, तो आठ एक इसके अंदर है, आठ एक इसके अंदर है, तो दो आठ की जगह एक आठ लिखोगे, इसके अंदर एक तीन बच गया तो अंडर रूट तीन, एट रूट तीन, और आप यहाँ पर लिख देंगे एट रूट तीन और उत्तर आ जाएगा माइनस एक सौ बारह रूट तीन। क्लियर। लेकिन क्या अब तक आपने इस चीज़ को यूज़ किया है? अब आपके दिमाग में इतना तो आना चाहिए ना कि उसने ये चीज़ दे रखी है, क्या मैंने इसको सोल्व करने में उसका यूज़ किया है? नहीं किया है अब तक तो। तो अब आपके मन में इतना तो डाउट होना चाहिए कि भाई ये ना हो कि उत्तर गलत हो जाए, एक कंडीशन जो है मैंने यूज़ नहीं की है, है ना। तो या तो इस क्वेश्चन को अभी मार्क कर दो, एग्जाम में ऐसा होगा, या तो इस क्वेश्चन को मार्क कर दो, जब क्वेश्चन आप कर चुके होगे बीच में डाउट आएगा, ज़रूरी नहीं है इस क्वेश्चन में, किसी भी क्वेश्चन में मार्क कर दो, क्योंकि काफ़ी हद तक आप क्वेश्चन को समझते हो, बाद में देखेंगे। एग्जाम में रिसर्च करने का टाइम नहीं होता, क्वेश्चन सोल्व करने का टाइम होता है। सोल्व करने, सोल्व करना आता है क्वेश्चन, कभी भी टाइम की कमी नहीं पड़ेगी। बीच में आप रिसर्च वर्क, पीएचडी बीच में करने लग जाते हो, आप पाँच पाँच मिनट एक क्वेश्चन पर, तीन तीन मिनट एक क्वेश्चन पर दे रहे हैं, नहीं ऐसे अगर ऐसे देनी है तो दो, बट एंड में दो ना, पहले उन मिनट्स को निकाल लो, सारे इजी कर लो, एंड में बचाओ दस मिनट, दो दस के दस मिनट। मैंने पाँच पाँच मिनट दे रखे हैं एक क्वेश्चन पर, मैं बचा लेता हूँ एंड में, ठीक है ना। तो मार्क फॉर रिव्यू एंड आगे बढ़ जाओ, अगर डाउट आ रहा है तो बाद में आकर देखेंगे, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ जाऊँ, मैं इसको नहीं, फिर बाद में भूल जाएंगे, मैं यहीं पर करवा देता हूँ इसको, ठीक है। देखो x की वैल्यू जो है ये काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब मज़ा आ गया मेरे को ये क्वेश्चन देखकर, ठीक है। जितना मज़ा राहुल गांधी को आया था उतना ही मेरे को आ रहा है, मज़ा आ गया। देखो x is less than equal to minus one, मैं आपको एक बात बताता हूँ। देखो अगर नंबर जीरो और वन के बीच में हो या जीरो और माइनस वन के बीच में हो, पहले जीरो और वन का समझ लेते हैं, ईजी रहेगा। अगर इसके बीच में एक नंबर है जैसे कि वन बाई टू, जब आप इसको रेसिप्रोकल करोगे तो वन बाई टू का रेसिप्रोकल क्या बनेगा, टू, वो वन से बड़ा हो जाता है, वो इस नंबर से बड़ा हो जाएगा। अगर वन से बड़ा है नंबर, वन से बड़ा कुछ भी मान लो, फाइव मान लो, सेवन मान लो, तो इसका रेसिप्रोकल करने पर नंबर छोटा हो जाएगा। मतलब वन के बाद वन का रेसिप्रोकल करने पर नंबर वन के बराबर ही रहेगा। तो यहाँ पर रेसिप्रोकल करते हो तो नंबर क्या हो जाता है, बराबर ही रहता है। इसके आगे रेसिप्रोकल करोगे तो नंबर छोटा हो जाएगा। इसके पहले रेसिप्रोकल करोगे, जैसे कुछ भी आप मान लो सेवन बाई एट, तो बड़ा हो जाएगा रेसिप्रोकल करते ही। सेम कहानी यहाँ पर है, वैल्यू बड़ी हो जाएगी यानी कि नंबर छोटा हो जाएगा। तो माइनस वन से छोटा है यानी कि यहाँ पर वो बोल रहा है, यहाँ पर माइनस वन के बराबर नहीं है, माइनस वन से छोटा है, बराबर नहीं है, तो यहाँ पर अपना नंबर लाई कर रहा है एक्स की वैल्यू, ठीक है। तो अब ये x minus one by x की दो वैल्यू हो सकती है ना, यहाँ पर x minus one by x की value plus minus eight root three, तो इनमें से मैं कौन सी चूज़ करूँ, उसने x की वैल्यू बता दी, उसके बेस पर ही मैं चूज़ कर पाऊँगा। तो देखो दोस्त, x की वैल्यू मैं यहाँ से छोटी मैं मान लेता हूँ कि x की वैल्यू आप कुछ भी मान लो कि इससे बड़ी क्या होगी, माइनस टू मान लो, x की वैल्यू माइनस टू है, तो x minus one by x की वैल्यू क्या आएगी, ये मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो x की वैल्यू है माइनस टू, इससे मैंने छोटा मान लिया, ठीक है, तो वन बाई एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस वन बाई टू, तो minus two plus one by two, value क्या आई, नेगेटिव, वैल्यू नेगेटिव आएगी, हमें नेगेटिव वाली वैल्यू लेनी है। मैं ये चीज़ रट के नहीं बैठा कि इसको, मेरे को ये पता है कि ऐसा होता है तो मैं तुरंत करके कर सकता हूँ, मैं इतनी रिसर्च नहीं करूँगा एग्जाम में, मैं तुरंत एग्जाम्पल लेकर देख लूँगा कि अच्छा नेगेटिव आएगी, कंसेप्ट भी नहीं दौड़ाऊंगा, मैं एग्जाम्पल लेकर देख लूँगा। इससे इधर एक माइनस दो है उसके ऊपर करके देख लेता हूँ, अच्छा नेगेटिव आ रही है तो यानी कि मेरे को नेगेटिव वाली वैल्यू उठानी है, यानी कि यहाँ पर ये वाला होएगा, तो उत्तर ये माइनस वाला नहीं, माइनस माइनस प्लस ये वाला होएगा ऑप्शन बी। तो ये कैसा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चों की नेगेटिव मार्किंग करवाने वाला क्वेश्चन है। जब आप शांत हो तो आपको पता लग जाएगा मैंने ये चीज़ तो यूज़ ही नहीं करी, शक होएगा तो अपने आगे बढ़ो, मार्क फॉर रिव्यू करो, बाद में देखो, ठीक है भाई। नेक्स्ट, तो ये जो वीडियो है ये हो सकती है लंबी हो जाए, एक घंटा, सवा घंटा, डेढ़ घंटा, बट इसमें मैं सारे काम की बातें जो आज के आज आपको जाननी ज़रूरी है एग्जाम से पहले, वो सारी बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन।
Study the given table and answer the question that follows. ठीक है, द टेबल शोज, जैसे डी आई है उसमें आप क्या करते हो, बहुत जल्दी जल्दी पढ़ते हो। मैं स्लो पढ़ने के लिए नहीं बोल रहा, मैं कामली पढ़ने के लिए बोल रहा हूँ। कामली, ठीक ठाक स्पीड पर पढ़ेंगे हम जितने में हमें समझ में आए। The table shows the number of donut sold by three different stores in five different months. अब मैं नज़र मारूंगा टेबल पर कि अच्छा ये स्टोर अलग अलग मंथ में कितने डोनट बेच रहे हैं, ठीक है, फिर मैं वापस आऊँगा। What is the ratio of total number of donuts sold by P and R together in October? Okay, to the total number of donuts sold by Q and R together in same month. ठीक है, तो P और R ने अक्टूबर में कितने बेचे देख लेते हैं। P और R ने अक्टूबर में 125 और 960, 900 और 100, 1085। ओके जी, divided by to the total number of donut sold by stores Q and R together in same month. तो Q एंड R ने सेम मंथ में यानी कि अक्टूबर में 905 और 960, 900 यही है ना, Q and R in same month October, ठीक, 1865। अब मैं काटूंगा पाँच से, पाँच दूनी दस, पाँच एक कम पाँच, पाँच सात पैंतीस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच सात पैंतीस, पाँच तीन पंद्रह, तो दो सौ सत्रह is to three seventy three, option B, very very doable. ये करो। देखो इस एग्जाम में आपने नोट किया पहले जो क्वेश्चन थे थोड़े से मॉडरेट की साइड थे, अब ये बहुत ही ईजी आया। अब ये भी देखो क्या है, ये चीज़ इसका कितना प्रतिशत है, A is what percent of B, तो A by B into hundred, तो वही करेंगे। Point five is what percent of twenty, तो point five by twenty into hundred, बहुत ही सिंपल बेसिक। बीस पाँच सौ, पाँचों पाँचों पच्चीस, एक के बाद पॉइंट टू पॉइंट फाइव, बड़े ही प्यार से ऑप्शन सी। एक बात मैंने नोट करी है, जो इजी क्वेश्चन है ना भाई, उसमें तो कभी भी जल्दबाजी मत करो। क्यों? क्योंकि इजी क्वेश्चन है, इसमें आप अपने हथियार डाउन कर देते हो, अपने डिफेंस डाउन कर देते हो, अरे, और इसमें गलती होने के चांस होते हैं। आपने नोट किया हो अगर अपने मॉक्स के अंदर तीन चार सिली मिस्टेक है ना, उसमें से एक या दो सिली मिस्टेक ऐसी मिलती हैं कि यार ये भी क्यों हो गया। अब आपको हो सकता है दुख ना हो, आपको लगेगा पेपर में तो कर लूँगा, इस वाले मॉक में मेरी सिली मिस्टेक होगी। पेपर में वही करोगे जो मॉक में कर रहे हो, घर पे जो मॉक में कर रहे हो, है ना। इजी क्वेश्चन को अंडर एस्टिमेट मत करो, अलर्ट रह के करो। अनअलर्ट किसी भी क्वेश्चन में नहीं होना, चाहे इजी है या डिफिकल्ट है, अलर्ट रह के ही करेंगे। इजी है तो पक्का ठीक होगा और जल्दी होगा, बट अलर्ट हम रहेंगे, ठीक है, नहीं तो बिना वजह जो मार्क्स मिलने हैं वो भी नहीं मिलेंगे, ठीक। Next, in triangle A B C A D is the angle bisector of angle A, ठीक है जी, एंगल ए का एंगल बाइसेक्टर है A D.
A B is equal to eight point four, A B जो है वो एट पॉइंट फोर है, A C is equal to five point six, D C is equal to two point eight, then the length of B C. इस पूरे बी सी की लंबाई हमें बतानी, बी सी बतानी है या बी डी, पूरा बी सी बताना है, ठीक। तो आपको ये तो पता ही होगा कि जो एंगल बाइसेक्टर है वो सामने वाली लाइन को उसी रेशियो में बांटता है जिस रेशियो में ये साइडें हों, तो ठीक है, तो इनको काटते हैं, हमें तो सिर्फ रेशियो से मतलब है भाई। तो अगर मैं इसको किससे काटूँ, मैं सात से कट रहे हैं दोनों, सात आठ छप्पन और बारह सात चौरासी, चार तीय बारह, चार दूनी आठ, ये दो का मल्टीपल है, ठीक है। और ये पूरी लाइन जो है ये तीन का मल्टीपल होगा, ये दो है तो ये तीन है, तो पूरी लाइन पाँच है। तो अगर दो का वैल्यू ये है तो एक की वैल्यू हो जाएगी टू पॉइंट एट बटे दो और पाँच की वैल्यू हो जाएगी ये, ठीक है। चौदह पाँच सत्तर, सात। यहाँ पर कई बच्चे क्या करेंगे, जल्दबाजी में बी डी की वैल्यू निकाल देंगे, फिर बी डी भी ना घर पे बैठ के, ठीक है। तो इजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं, बट इसमें भी अगर आप गलती करोगे, और इसमें होएंगी गलती, हमेशा होती आई है कैंडिडेट से, तो आपको थोड़ा सा भीड़ से अलग होना है, है ना। तो इन बातों का खास ख्याल रखना, ये छोटी छोटी बातें कोई नहीं बताएगा आपको। अब क्वेश्चन ईजी की साइड आ गए, देखो थोड़ा सा आपने नोटिस किया हो तो शुरू में मॉडरेट की साइड थे, थे वो भी ईजी ही, बट एसएससी वाले लेवल के हिसाब से बोल रहा हूँ। ये देखो, a hotel is giving a discount of twelve percent on the booking of two और मोर रूम्स, ठीक है, दो या दो से ज़्यादा रूम बुक करेंगे तो बारह परसेंट का डिस्काउंट है। एडिशनली, मैं ऐसे बोल रहा हूँ, ऐसे नहीं बोलना आप लोगों को पेपर में, मैं आपको समझा रहा हूँ बस, ठीक है। मैं भी एक फ्लो में पढ़ता हूँ स्टेटमेंट को, दिमाग में समझता हूँ बस। Additionally the hotel is offering a five percent discount on the payment using any card of S B I. S B I का कार्ड यूज़ करेगा तो पाँच percent discount. Rakesh booked two rooms, तो टू रूम बुक किए हैं तो डिस्काउंट तो मिलेगा क्योंकि दो या दो से ज़्यादा बुक करने पर मिल रहा था। In the hotel for a day at the rate of पंद्रह सौ पर रूम पर डे, ठीक है। While checking out he paid the bill using S B I silver card, how much amount did he have to pay. तो भैया पंद्रह सौ का एक रूम है तो दो रूम तीन हज़ार के हो जाएंगे, तो तीन हज़ार के दो रूम बुक किए हैं तो डिस्काउंट मिलेगा बारह परसेंट का, सौ माइनस बारह एट्टी एट अपॉन हंड्रेड, ठीक है। और एक और डिस्काउंट मिलेगा पाँच परसेंट का, पिचानवे बटे सौ यानी कि उन्नीस बटे बीस। बस ये सोल्व करना है, बहुत ही ईजी। तीन जीरो से तीन जीरो गई और दो से गया फोर्टी फोर पर, ठीक है। तीन चौके बारह, उन्नीस दूनी अड़तीस, यूनिट डिजिट आठ दो में है, उन्नीस दूनी अड़तीस तीन, उन्नीस तीन सत्तावन और तीन साठ, जीरो आठ एक में ही है। करने को पूरा कर लो, उन्नीस एकम उन्नीस और छः पच्चीस, ठीक है। नेक्स्ट।
R jogs at twice the speed of walking and runs at twice the speed of jogging. From his home to office, he covers half of the distance by walking and the rest by jogging. Okay, अच्छा, from his home to office, he cover half the distance by jogging and rest by running. तो ये मानते हुए कि जो कैंडिडेट हैं उनको थोड़ा सा अजीब सा लगेगा ये क्वेश्चन, मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। अभी अगर कोई क्वेश्चन आपको अनकंफर्टेबल कर रहा है तो बिना, और आपका दिमाग, आपके दिमाग का दिल नहीं कर रहा कि मैं इस क्वेश्चन को करूं, छोड़ दो, उस वक्त अनकंफर्टेबल मत रहो। जो फर्स्ट राउंड है वो स्मूथली जाना चाहिए आपका, ठीक है, टाइम मिलेगा आपको। तो मैं स्किप कर रहा हूँ, आगे बढ़ते हैं, बाद में करेंगे। The ratio of the present ages of Ram and Ramesh is three is to five. तो राम और रमेश की प्रेजेंट एजेस का ratio three is to five है। आफ्टर सेवन ईयर्स, तो ये आज की बात है, जीरो प्लस सेवन, ये सात साल के बाद की बात है, उनकी उम्र का ratio four is to five होएगा। Find the present age of Ramesh, ये राम है, ये रमेश है, ठीक है जी। तो बिल्कुल पेट क्वेश्चन है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम इनके बीच का गैप सेम करते हैं। इनके बीच का गैप कितना है, दो, इनके बीच का गैप कितना है, एक, तो इसको दो बनाते हैं। उनके बीच के गैप से इसको मल्टीप्लाई करते हैं, इनके बीच के गैप से उनको। अगर अलग अलग गैप, यहाँ पर दो यहाँ पर तीन हो जाए तो तीन से ऊपर को, दो से नीचे को। यहाँ पर दो का गैप है, यहाँ पर एक का गैप है, चार और पाँच में एक का गैप है, यहाँ पर दो का है, तो इसको दो गुणा करूँगा, दो चौके आठ, दो पाँच दस, हो गया। अब मैं क्या करूँगा, इनका गैप सेम हो गया तो अब मैं ऐसे गैप को कंपेयर करूँगा। यहाँ पर कितने का गैप है रेशियो में, रेशियो में पाँच यूनिट का गैप है, पाँच और दस में, और एक्चुअल में सात साल का गैप है यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो पाँच यूनिट रेशियो की एक्चुअल में सात ईयर को डिनोट कर रही है। रेशियो में पाँच का मतलब असली में सात साल। वो क्या पूछ रहा है, रमेश की वर्तमान आयु, तो आज रमेश की आयु है भैया पाँच यूनिट, रेशियो में पाँच यूनिट की वैल्यू सात साल, ऑप्शन सी। ठीक, क्या हम इसे करके आगे बढ़ सकते हैं? पहले राउंड में शांति से समझेंगे तो बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट, देखो अब तक क्या क्या क्वेश्चन मैं स्किप कर चुका आपके लिए। एक क्वेश्चन मैं स्किप ये जॉगिंग वाला कर चुका है ना। इसके अलावा मान लो ये x plus one by x वाला माइनस वाला जो बढ़िया कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, ये भी हम स्किप कर देते हैं एग्जाम में, है। इसके अलावा इसके ऊपर ऐसा कोई क्वेश्चन फिलहाल तो नहीं है। मान लो ये सर्कल वाला, कई बच्चे जो हैं दो कंसेप्ट है तो कई बच्चे सर्कल वाले को स्किप कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, कई बार बच्चों को लगता है कि पहला ही क्वेश्चन स्किप करने में उनको ये लगता है कि कैसा पेपर आ गया। भाई पेपर ऐसा ही आएगा, वो आगे पीछे इजी क्वेश्चन कभी स्टार्टिंग में होंगे, कभी बीच में होंगे, कभी बाद में होंगे। तो मेरे ऊपर भरोसा रखो, इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ और ईमानदारी से आपको चीज़ें बता रहा हूँ। अगर आप ये वाला माइंडसेट रख के जाओगे आप धोखा नहीं खाओगे, ठीक है। तो हम स्मूथली चल रहे हैं, है ना, आगे बढ़ते हैं।
K four plus one by K four है, K three plus one by K three निकालना है। तो ये निकालने के लिए मेरे भाई आपको निकालना पड़ेगा के प्लस वन बाई के, फिर हम निकाल पाएंगे, ठीक है। तो इसमें मैं दोनों तरफ दो जोड़ दे रहा हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, ये K square plus one by K square का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो K square plus one by, उम्मीद है कि आपको ये कंसेप्ट आते होंगे। तो फोर्टी नाइन का अंडर रूट सेवन, ठीक है। मैं फिर से दो जोड़ दे रहा हूँ, आप मेंटली दो जोड़ लो या कुछ कर लो, ठीक है। तो ये k plus one by K का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो k plus one by K की वैल्यू हो जाएगी नौ का स्क्वायर रूट यानी कि तीन। अब वो निकालने के लिए हमें इसके क्यूब में से इसका तीन गुना घटाना होता है, तो तीन का क्यूब है सत्ताईस और तीन का तीन गुना है नौ, तो उत्तर इज इक्वल टू अठारह, ठीक है। फिलहाल जो मैं क्वेश्चन यहाँ पर सोल्व कर रहा हूँ ये मैं उस माइंडसेट से सोल्व कर रहा हूँ कि स्टूडेंट कैसे सोचेगा। वहाँ पर आप थोड़े से नर्वस, थोड़े से डरे हुए, थोड़े से कंसियस होते हो उस लेवल से। मैं ऐसे करता हुआ नहीं चलूँगा, ईजी है ईजी है, मेरे लिए सब कुछ ईजी है, ठीक है। Ram sold a plot for rupees this much at twenty percent loss, ठीक है। For what price should he sell the plot to gain five percent. उसने बीस परसेंट के नुकसान पर बेचा है, अगर फाइव परसेंट का फ़ायदा चाहिए तो कितने में बेचेगा? बीस परसेंट के नुकसान पर बेचा है यानी कि अस्सी परसेंट की वैल्यू है ये, है? अस्सी का आधा होता है चालीस, या फिर अस्सी का पाँच गुना कर लो चार सौ, अस्सी का पाँच गुना है चार सौ, एक सौ पाँच की वैल्यू निकालिए, एक सौ पाँच का पाँच गुना कितना होगा, पाँच सौ पच्चीस के आगे तीन जीरो लगेंगी। चाहे आप लिख के कर लो, बटे में अस्सी, ये अस्सी की वैल्यू है तो एक सौ पाँच की वैल्यू होगी, कैसे भी कर लो। क्लियर है दोस्त? H C F of two numbers, इनका एच सी एफ देखो दोनों के अंदर जीरो है। एच सी एफ यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, बड़े से बड़ा नंबर जो मैं कॉमन ले सकता हूँ। मैंने एक दस कॉमन ले लिया, उसके बाद ग्यारह, ग्यारह से डिविजिबल है, मैंने ग्यारह काटा, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह आठ, मैंने ग्यारह कॉमन ले लिया, यहाँ पर बच गया वन, यहाँ पर बच गया अठारह, अब तो मैं कुछ कॉमन ले नहीं सकता, एक सौ दस एच सी एफ है। देखो कैसे कैसे क्वेश्चन आए हैं, कई बच्चे स्टार्टिंग के क्वेश्चन देखकर ही डर गए, डर जाएंगे, थोड़े से नर्वस हो जाएंगे, मतलब एच सी एफ पूछ रहा है। The simplified form of this, देखो इसको हम कई तरीके से कर सकते हैं। ये है क्या वैसे, ये है ए प्लस बी का whole cube plus A minus B का होल क्यूब, है ना, ठीक है। तो कई बार बच्चे क्या हैं, इन फॉर्मूले को रट के बैठे हैं बच्चे, ए प्लस बी का होल क्यूब है और ए माइनस बी का होल क्यूब, इनको जोड़ने पर क्या आ रहा है, इनको घटाने पर क्या आ रहा है, इन इन चीज़ों को आपको रट के बैठने की ज़रूरत नहीं है, है? देखो ये ए है, ये बी है, ए प्लस बी का whole cube, A minus B का होल क्यूब है, हाँ जी। तो अगर आप इनको जोड़ोगे तो जो माइनस वाले हैं वो कट जाएंगे। भैया ये माइनस है, यहाँ पर जो माइनस वाले होते हैं मैं बता ही देता हूँ, ये होता है, पता नहीं ना आप विजुअलाइज कर पाओगे कि नहीं।
ये जो जब आप इनको जोड़ोगे तो ए स्क्वायर बी, ये A square B, B cube, B cube, ये कट जाएंगे। और जो प्लस वाले होते हैं, जो इसमें प्लस वाले आएंगे, वो इसमें भी एक प्लस वाला होगा, वो डबल हो जाएंगे। तो रटने की बात नहीं है, देखो माइनस वाले तो कट ही जाएंगे, प्लस वालों को डबल करता चलूंगा मैं। देखो ए माइनस बी के होल क्यूब में क्या होता है, ए क्यूब प्लस वाला होता है, तो एक तो टू ए क्यूब बचेगा, जो माइनस बी क्यूब है वो कट चुका होगा, एक प्लस वाला क्या बचेगा, अगला प्लस वाला बचता है क्योंकि बी नेगेटिव है, जब बी की पावर इवन हो, three A B square, three A B square plus का होगा, तो तीन की जगह मैं सिक्स ए बी स्क्वायर कर दूंगा, बस ये बनेगा ये फॉर्मूला, ठीक है। तो ए की वैल्यू ये है एक्स, तो two x cube plus six into A यानी कि एक्स इंटू बी का स्क्वायर यानी कि टू वाई का स्क्वायर फोर वाई स्क्वायर, तो टू एक्स क्यूब प्लस चौबीस एक्स वाई स्क्वायर। या फिर आप क्या कर सकते हो, बहुत ही प्यार से आप वैल्यू पुट कर दो, वैल्यू पुट कर दो। अगर आप y की वैल्यू जीरो पुट करोगे तो ये वाले टर्म जीरो हो जाएंगे, तो एक्स क्यूब एक्स क्यूब आएगा, two x cube two x cube आएगा, कंफ्यूजन क्रिएट होएगा। आप x की वैल्यू जीरो पुट कर दो और y की वैल्यू रख दो आप वन, ठीक है। एक्स जीरो ये खत्म हो गया, y की वैल्यू वन, दो का क्यूब आठ प्लस यहाँ पर x खत्म, ये क्या हो जाएगा माइनस दो का क्यूब, ये माइनस आठ हो जाएगा। अच्छा y की वैल्यू वन और x की वैल्यू जीरो रखने पर ये खत्म होना चाहिए। अच्छा लेकिन ये तो, तो चलो कोई नहीं, ये तो नहीं होगा ऑप्शन, यहाँ पर तो जीरो आएगा नहीं, कुछ ना कुछ बचेगा, यहाँ पर भी जीरो नहीं आएगा, कुछ ना कुछ बचेगा। इन दोनों में एक्स है, इन दोनों में एक्स है, इसीलिए एक्स की वैल्यू जीरो पुट करने पर ये खत्म हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, दोनों की वैल्यू वन वन पुट कर दो भाई, ठीक है, दोनों की वैल्यू वन वन पुट कर दो, अब उत्तर बदल जाएगा। मतलब आप कुल मिलाकर कर पाएंगे इसे, है ना, कैसे ना कैसे। ओके, एग्जाम में ये मैटर नहीं करता कि आपने क्वेश्चन को बेस्ट मेथड से किया कि नहीं, ये मैटर करता है कि क्वेश्चन देखकर आपने जो डिसीजन है करने या ना करने का वो फास्ट लिया, और अगर आपने करने का डिसीजन लिया है तो ठीक ठाक से वे से आपने कर दिया। ठीक ठाक से वे से अगर आप ज़्यादातर क्वेश्चन कर देंगे यू विल बी इन, ठीक है। In how much time will a sum of this amounts to this at the rate of eleven percent per annum simple interest. तो ये बोल रहे हैं कि ग्यारह परसेंट के हिसाब से कितना टाइम लगेगा सिंपल इंटरेस्ट के हिसाब से। तो सबसे पहले मैं देख रहा हूँ ब्याज कितना है, ठीक है। तो ब्याज है भाई, इसमें से मैं उसको घटाऊंगा, हर साल सेम ब्याज लगता है हमें पता है, ठीक है, इसमें से उसको घटाऊंगा। सात में से पाँच गए दो, आठ में से दो गए छः, नौ में से पाँच गए चार। इतना ब्याज कितने सालों में लगेगा, एक साल में कितना ब्याज लगता है उससे डिवाइड कर दूंगा, देख लूंगा कितने साल लगे। एक साल में ब्याज लगता है उसका ग्यारह परसेंट, उसका एक परसेंट कितना है, उसका एक परसेंट है फिफ्टी टू पॉइंट फाइव, तो उसका ग्यारह परसेंट कितना होगा, fifty two point five into ग्यारह। ये जो भी उत्तर आएगा हमारा उत्तर आएगा। एक साल में इतना ब्याज लग रहा है, टोटल इतना ब्याज लगा। इसको सॉल्व करते हैं, देखो पॉइंट हटा के ये जीरो यहाँ पर गई, अब ये किससे कटेगा भाई, ग्यारह से कटेगा, ये कटेगा, ग्यारह चौके ग्यारह दूनी, उसके बाद ये सात से भी कट ही रहा होगा, सात सात उनचास, सात पाँच पैंतीस, सात छक्के बयालीस, ठीक है। तो पंद्रह पाँच पिचहत्तर, छः और जीरो से साठ बनता है ना, पंद्रह चौके साठ और पाँच अट्ठे चालीस, उत्तर इज इक्वल टू ऑप्शन है। ठीक, क्लियर है। बाद में स्किप करने वाले क्वेश्चन ही नहीं आ रहे, हो सकता है स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन मैंने किया आप उनको स्किप कर दो। शांति से पढ़ो और करो, रीड विद शांति। The table given below shows the, घर पे आप शांति से पढ़ सकते हैं, एग्जाम में शांति के साथ पढ़ सकते हैं, एग्जाम में अकेले ही जाना है, शांति रेखा कोई अलाउड नहीं होगी, ठीक है, दिमाग की शांति अलाउड होगी बस। The table given below shows the production of bike and trucks by five companies, ठीक है, बाइक और ट्रक पांच कंपनी ने प्रोड्यूस किए, पता लग गया। अच्छा क्या गिवन है ये पता लग गया। What is the ratio of production of truck by company H and I together to the production of bike by company J and K together? ठीक है, truck by company H and I, H और आई ने ट्रक, अब यहीं पर कई बच्चे क्या करेंगे, बाइक जोड़ देंगे, ट्रक जोड़ देंगे, पता नहीं क्या गड़बड़ करेंगे, शांति से करना है काम को, ठीक है। एच और आई द्वारा ट्रक की प्रोडक्शन चार सौ, तीन सौ, सात सौ divided by to the production of bikes by company J and K, J and K ने जो बाइक्स प्रोड्यूस करी है, ठीक है, सात सौ पचास, पाँच से काटूंगा तो चौदह बटे पंद्रह, उत्तर इज इक्वल टू चौदह इज टू पंद्रह, ऑप्शन डी। ठीक, इजी है by question. Next, sine theta plus cos theta is equal to this, then what is the value of this. मान लो आपको ये डायरेक्टली स्ट्राइक नहीं हो रहा है, बट आप कर ही लेंगे, उतना डिफिकल्ट भी नहीं लग रहा, तो आपकी इज्जत रखने के लिए मैं इसको मार्क कर देता हूँ, है ना, सारे क्वेश्चन को एक गो में नहीं करूँगा, ठीक। एटलीस्ट ऐसे ऐसे क्वेश्चन कर रहा हूँ, ये तो आप कर ही लोगे, इसको मैंने मार्क कर दिया। मान लो पहले वाले सर्कल वाले को भी मार्क कर दिया था, ठीक। आगे बढ़ते हैं। In triangle ABC, the bisector of angle BAC cuts the side BC at D. In triangle ABC, the bisector of angle BAC cuts the side BC at D. ठीक है, AB is equal to 10, AC is equal to 14. What is the ratio BD is to BC? BD is to DC नहीं पूछा, BD is to BC. तो दो पाँच दस, दो सात चौदह, ये पाँच है तो ये सात है, तो ये पूरी बारह है, तो ये B D is to B C पूछ रहा, पाँच इज टू बारह, कई बच्चे ये पाँच इज टू सात लगा के आ जाएंगे, ऑप्शन सी। इजी है क्वेश्चन, आप कर लेते हैं फर्स्ट राउंड में। ओके जी, नेक्स्ट। अब ये देखो क्या ही पूछ लिया भाई ने, परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज, बेस क्या हो जाएगा, आठ पंद्रह सत्रह का ट्रिपलेट है, जी हाँ, टेन थीटा होता है पी बाई बी, यानी कि आठ बटे पंद्रह, ऑप्शन बी। बिना ये सब लिखे भी कर सकते थे आप।
आप थोड़े से तेज़ हैं, मैं थोड़ा सा स्लो हूँ, बस इतना फ़र्क है। मैं भी प्रैक्टिस कर करके आपके बराबर आ जाऊँगा। ये देखो, secant something is equal to cosecant something. तो मैंने आपको क्या बताया कि साइन के आगे कुछ हो और इक्वेट कर रखा हो, कोस के आगे कुछ हो, है सीकेंट और कोसिकेंट से ऐसा कर रखा हो, या फिर टेन और कोट में ऐसा कर रखा हो, तो क्या मामला है, इन दोनों एंगल को उठा के जोड़ के नब्बे के बराबर रख देना, तो इन दोनों का समझो वो नाइन्टी होएगा। तो इसका और इसका two theta plus theta three theta minus thirty six is equal to ninety. प्यार से ऐसे करो, थर्टी सिक्स उधर जाएगा, जी हाँ सर, ये एक सौ छब्बीस बन जाएगा, एक सौ छब्बीस बटे तीन, तीन चौके बारह, तीन दूनी छः, थीटा इज इक्वल टू बयालीस। ठीक, बिल्कुल पेट क्वेश्चन है, पेट चीज़ के ऊपर, ठीक है, कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं जी, क्वेश्चन को आराम से पढ़ो समझो। अगर ये दिल कर रहा है मैं तो डीआई वाले नहीं करूँगा, स्किप कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, नेक्स्ट राउंड में कर लेना। पहला राउंड हमें फ्लुएंट स्मूथ निकालना है। The given pie chart shows the total number of children who opted different courses in a summer camp in May 2019. Okay, pie chart ने दिखाया है 300 students attended the summer camp and every child was allowed to opt only one activity for the camp. हर एक बच्चा सिर्फ एक एक्टिविटी ऑप्ट कर सकता था और 300 बच्चे थे, ठीक है। The total number of student who opted for, तो यहाँ पर आप समझ लो फिर एक बार कि मामला क्या हो रहा है। टोटल 300 स्टूडेंट थे, 18% ने योगा किया, 12% ने पेंटिंग करी। हम समझ गए कि क्या है। 300 का परसेंटेज ब्रेकअप कर रखा है यहाँ पर अलग अलग एक्टिविटी में। अब मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ। जब एक बार आप डाटा को समझ चुके होते हैं तो क्वेश्चन को भी अच्छे से समझ पाते हैं कि वो क्या पूछ रहा है, मैं कैसे करूँगा, सारी वर्किंग चलती रहती है। The total number of students who opted for yoga and painting taken together is how much less than the total number of children who opted for music and dance taken together. तो total number of students who opted for yoga and painting, तो योगा एंड पेंटिंग तीस परसेंट डिफरेंस निकालना है, इज हाउ मच लेस, कितना कम है, than the total number of children who opted for music and dance. तो म्यूजिक और डांस ये वाले हैं, ये चालीस परसेंट, इससे कितना कम है दोस्त, ये ये दस परसेंट कम है। किसका दस परसेंट है ये? ये तीन सौ का दस परसेंट है, यानी कि तीस। उत्तर is equal to option C. Same value का परसेंटेज चल रहा है तो परसेंटेज में जमा घटा कर सकते हैं, पहले ही ये नहीं निकालना कि तीन सौ का अठारह परसेंट, तीन सौ का बारह परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, फिर अगला राउंड मारेंगे, फिर पढ़ो। The following table shows the amount of annual rainfall in inches in eight different states of India. पहले मेरे को समझ में नहीं आता था, एक बात बताऊं, शायद आपको पता ही होगा ये स्कूल में कि वहाँ पर इतने इंच बारिश हुई, वहाँ पर इतने इंच बारिश हुई, कि मतलब मामला क्या है ये इंच का, मतलब पाँच इंच बारिश, इतने इंच, इतने सेंटीमीटर, पता है क्या होता है? ये होता है, हो सकता है आपको पता हो, नहीं पता हो तो सुन लो, कि मान लो प्लेन धरती हो, या फिर आप क्या करो, एक ऐसे एक ऐसे बिल्कुल सीधा ऐसे एक डिब्बा रख दो, तो जो जब बारिश इसके अंदर गिरेगी, जब बारिश, मान लो मैंने एक तालाब बना दिया ऐसे चौड़ा सा बिल्कुल सीधा, तो बारिश इसके अंदर गिरेगी तो मान लो पूरे साल में जो बारिश गिरी वो 110 सेंटीमीटर ऊंची इतनी गिरी कि 110 सेंटीमीटर ऊंचे तक पानी उठ जाएगा, तो बोलेंगे कि साल में 110 सेंटीमीटर बारिश हुई। वो प्लेन धरती के ऊपर कितनी ऊंचे तक इकट्ठी हो जाती ये, ठीक। तो जब आप रेनफॉल देखते हो कि उस जगह पर इतने सेंटीमीटर बारिश होती है, इतनी बारिश होती है, यानी कि वो बारिश गिरती रहे और पानी इवेपोरेट ना हो तो इतना पानी इकट्ठा हो जाएगा। कहीं पर नाली वाली ना हो, मतलब किसी कोई भी बर्तन रखोगे तो इतना पानी इकट्ठा हो जाएगा पूरे साल में। अब ये नहीं पता ये मेजर कैसे करते हैं, मेरे ख्याल ये जब भी बारिश होती है कुछ ना कुछ रख के रखते होंगे, कुछ तो होएगा इनका। ये गवर्नमेंट कैसे बताती है इस स्टेट में इतने सेंटीमीटर, ये जो मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट है ये शायद करता होएगा कुछ। The following table shows the amount of annual rainfall in inches in eight different states. How many states have witnessed an increase in the amount of annual rainfall continuously for two times? Continuously दो बार इमीडिएट ईयर्स में इंक्रीज कितने स्टेट ने विटनेस किया? तो पहले टेबल को देखते हैं। ये हैं साल, ये हैं स्टेट्स, ठीक है। कई बार बच्चे ऐसे ही इंक्रीज डिक्रीज देख देखते हैं बेचारे स्पीड स्पीड में पेपर में, फिर पता लगता है कि अरे ये मैं क्या कर रहा था, एक स्टेट से दूसरे में घुस जा रहा था। ये जो टी स्टेट है 2015 में इतनी बारिश हुई, 2016 में इतनी, ये टी स्टेट का डाटा है, ये ए स्टेट का डाटा है। कई बार बच्चे ऐसे चेक कर देते हैं, फिर बाद में पता लगता है, ठीक। तो इसीलिए शांति ज़रूरी है। तो अब मैं देखूंगा भाई कितने स्टेट में ऐसे हुआ है, ठीक है, बड़े ही प्यार से देखूंगा, आपके लिए मार्क भी कर दूंगा। कब दो बार का इंक्रीमेंट हुआ है, देखो ये हो गया, यानी कि इस स्टेट में तो हुआ है कंटिन्यूसली दो साइड इन, दो साल इंक्रीमेंट, पिचासी और फिर से छियासी, बस दो बार बढ़ा हो कंटिन्यूसली। देखो मैं जस्ट देख रहा हूँ कब दो बार बढ़ेगा, सत्तर से चौहत्तर से पिचहत्तर, दो बार बढ़त हुई है। जब एक बार बढ़ा हुआ हो और उसके बाद देखो छियानवे ही है, फिर सतानवे, इसको मत मानना, ये छियानवे छियानवे सेम है, बढ़ा नहीं है, छियानवे सतानवे अठानवे ये वाला मानेंगे, ठीक है। इधर से कर रहा हूँ मैं, ये नहीं है भाई यहाँ पर सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट सेवेंटी है, यहाँ पर भी नहीं है कोई भी लगातार दो साल, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, एक दो तीन चार ही उत्तर है क्या, ये ना हो कि मैंने कोई छोड़ दिया हो, ठीक है। अब मेरे को डाउट हो रहा है, कई बार ऐसे डाउट होता है एग्जाम में एक्चुअल, तो जो जो चेक नहीं करे उनको एक बार फिर से देख लूँ।
ये रहा उनसठ साठ इकसठ, उनसठ साठ इकसठ, हाँ ओके, पाँच है उत्तर, ऑप्शन बी। तो ये बिल्कुल नेचुरल सी बात है, द बात इज़ वेरी वेरी नेचुरल, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको एक आधी बार क्वेश्चन को, एक आधी कैलकुलेशन को, अ, दोबारा करना पड़ जाए, हमें एफिशिएंट होना है, ठीक है। मैक्सिमम टाइम ये नहीं, मतलब बचना है कि मैक्सिमम हम बढ़िया फ्लो में निकल जाएं। एक आधी गलतियां होंगी, उसे दिल छोटा नहीं करना पेपर में कि अरे आज तो परफॉर्मेंस डाउन चल रही है, नहीं, इट्स ओके। बच्चे अपनी आदतों के कारण बार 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 सिली मिस्टेक करेंगे, बार बार कैलकुलेशन करेंगे, बार बार क्वेश्चन को दोबारा पढ़ेंगे, वो आदत नहीं डालनी। अब आगे देखो, Numan does half the work as Gagan in four by five the time. तो ऐसे क्वेश्चन बहुत बार, बहुत बार आते हैं, ये बिल्कुल ही पैट चीज़ है। मैं ये मानता हूँ कि गगन जो है वो एक यूनिट काम कर लेता है, तो नूमन कितने यूनिट करेगा? देखो गगन के कंपैरिजन में तो गगन एक यूनिट करता है तो नूमन करेगा। यहाँ पर दो चीज़ें बता रखी हैं, दोनों का इंपैक्ट देखूंगा। ये मैं क्या लिख रहा हूँ, ये मैं लिख रहा हूँ एफिशिएंसी, कितनी यूनिट काम कर रहा है बंदा, एक यूनिट काम कर रहा है, तो ये कितने यूनिट काम करेगा। Numan does half the work, अच्छा आधा कर रहा है, वो जितने भी यूनिट कर रहा है उसके कंपैरिजन में आधा कर रहा है, ठीक है, तो इसकी एफिशिएंसी आधी होएगी, आधा काम कर रहा है तो इन फोर बाई फाइव टाइम्स। अब ये जितना टाइम लेगा एफिशिएंसी तो उसका रेसिप्रोकल होती है ना, अगर कोई आधा टाइम ले रहा है काम करने में तो इसका मतलब एफिशिएंसी डबल है, कोई टू थर्ड टाइम ले रहा है तो एफिशिएंसी थ्री बाई टू है, तो ये फोर बाई फाइव टाइम ले रहा है, एफिशिएंसी निकालने के लिए फाइव बाई फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी एफिशिएंसी उसके कंपेरिजन में फाइव बाई फोर है। तो देखो यहाँ पर आया फाइव बाई एट, गगन के कंपेरिजन में फाइव बाई एट टाइम्स काम कर रहा है, यानी कि अगर गगन आठ यूनिट काम करेगा तो ये पाँच यूनिट काम करेगा। अब दिन की बात हो या घंटे की, एक घंटे में आठ यूनिट करेगा तो एक घंटे में पाँच करेगा, एक दिन में आठ करेगा तो एक दिन में पाँच करेगा। अब ये क्या बोल रहे हैं, if together they take sixteen days, तो दोनों मिलकर भाई साहब तेरह यूनिट कर लेते हैं, तेरह यूनिट करते हुए सोलह दिन लिए, तो टोटल काम कर दिया, टोटल काम इतना है। और इस काम को अगर ये भाई साहब करें रोज़ आठ यूनिट करते हुए तो ये कुल मिलाकर छब्बीस दिन ले लेंगे। तो क्या ये क्वेश्चन राउंड वन में करने लायक है? जी हाँ है, बिल्कुल पैट क्वेश्चन है, ठीक। तो हम भाई पच्चीस क्वेश्चन तक पहुंच गए हैं, अब एक आधे हमने छोड़े होंगे, हैं? ये मत बोलना कि सर बहुत इजी था या जो, जो भी था आप लोगों ने इसे ईजी या डिफिकल्ट बनाया। ये सेकंड Toughest Shift थी पिछले साल की। अब जो मैंने मार्क किए हैं वो मैं देख लूँ, आपके एग्जाम में मार्क वाले थोड़े से ईजीली देख पाओगे आप ना। ये एक मेरे को मार्क वाला नज़र आ रहा है, ये देखते हैं। चलो पहले एनालाइज करते हैं, मार्क वाला भी देखेंगे हम। देखो हमने क्वेश्चन कितने हैं जो छोड़ दिए हैं राउंड वन में, एक छोड़ दिया, ठीक है, दो छोड़ दिया, और भाई और कोई मान लो आप एक और छोड़ देते, बिकॉज ये मैं छोड़ने के लिए बोल रहा था, तीन छोड़ दिए, ये अलजेब्रा वाला आपकी ऐप में तो दिख ही नहीं रहा होगा इसमें, चलो तीन छोड़ दिए, ठीक है। अलजेब्रा वाला x plus one by x वाला, x less than minus one वाला, तीन छोड़ दिए, और पहले एक सर्कल वाला था, एक चार छोड़ दिए। मान लो आप एक और और छोड़ देते, मान लो आप एक और और छोड़ देते, छः छोड़ देते आप, तो भी आप उन्नीस कर लेते, एक और छोड़ देते अठारह तो कर लेते, तीन एक्स्ट्रा छुड़वा दिए मैंने, जो नहीं छोड़े हैं वो भी एक आधे छोड़े हैं, उसके अलावा तीन एक्स्ट्रा छुड़वाए, अठारह कर लेते फर्स्ट राउंड में, सत्रह कर लेते, फिर सेकंड राउंड में आप एक आधे और कर लेते, सेकंड राउंड में पाँच और कर लेते तो बाईस क्वेश्चन हो जाते हैं, तो बाईस दूनी फोर्टी फोर, समझ रहे हो। और ये सेकंड मोस्ट Toughest Shift है, फिर ऊपर से आपको टफ शिफ्ट है तो नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलता, ठीक है। इसीलिए राइट माइंडसेट इज ज़रूरी। अब मैं मार्क वालों को कर रहा हूँ भाई, देखो अब इसको करते हैं। तो देखो भाई उसने पूछा है हमसे ये ये क्वेश्चन मैं कई बार करवा चुका हूँ आपको, ये sine by cos plus cos by sine cot, ये है sine square plus cos square by sine cos is equal to one by sine cos निकालना है आपको। अच्छा जी, वन बाई साइन कोस निकालना है और साइन प्लस कोस है, तो साइन और कोस का प्रोडक्ट कैसे आ सकता है? स्क्वायर करने पे। स्क्वायर करने पर क्या आएगा, दोनों तरफ अगर स्क्वायर करोगे तो यहाँ पर होएगा sine square plus cos square जो कि one plus two sine into cos is equal to right hand side वाले का स्क्वायर, उसका स्क्वायर ऊपर वाले का क्या होगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर करोगे तो four minus two root three बटे में आठ, ठीक है। अब इसकी वैल्यू निकालनी है, उधर जाएगा माइनस वन, तो माइनस वन गया तो एलसीएम लूँगा तो माइनस आठ, ठीक है। अब देखो माइनस का आठ है और प्लस का चार है, तो माइनस का चार बचेगा सिर्फ, ओके जी। ये वन उधर जा चुका है। अब टू से मैं काट भी दूँ, टू से ये लो, दो दूनी चार, दो एक कम दो, तो साइन और कोस की वैल्यू आ गई माइनस टू माइनस रूट तीन बटे में आठ। मुझे चाहिए इसका रेसिप्रोकल, वो यानी कि आठ बटे में माइनस को कॉमन ले लूँ, ठीक है, माइनस को ऊपर लिखूँ या नीचे क्या फ़र्क पड़ता है, ऊपर भेज दिया, ये लो, ठीक है। अब इसको मैं ऊपर भेज सकता हूँ कैसे, बस बीच का साइन पलटना है और दोनों के स्क्वायर का डिफरेंस, इसका स्क्वायर है चार, इसका स्क्वायर है तीन, उनका डिफरेंस एक, जो कि लिखना ज़रूरी नहीं है। This is the answer, eight into root three minus two. इन लोगों ने माइनस को अंदर भेज दिया, ठीक। सेकंड राउंड में डुएबल है, थोड़ा सा सोचने का टाइम मिल जाएगा तो ठीक, नहीं भी है तो कोई दिक्कत है नहीं, हम बाईस क्वेश्चन शायद कर चुके हैं, ट्वेंटी टू क्वेश्चन कर चुके हैं, है ना। उसके बाद आप तीन क्वेश्चन छोड़ना अलाउड है अगर टाइम नहीं बचा है।
हाँ एक ये वाला क्वेश्चन देखो भाई, अब ये वाला क्वेश्चन करते हैं, इसके अलावा और कुछ मैंने छोड़ा नहीं है ना, बाद में करने वाले भी कर ही दिए हैं। ठीक है, देखो मतलब दो ही क्वेश्चन छोड़े हैं अब तक। अच्छा तेईस क्वेश्चन हो जाते हैं आपके, ये सारे क्वेश्चन कर देते तो ना। देखो यहाँ पर ये क्या बोल रहे हैं, R jogs at twice the speed of walking, तो जॉगिंग की स्पीड है वो डबल है वॉकिंग से, अगर वॉकिंग की स्पीड एक है तो जॉगिंग की स्पीड दो है, okay ji. And runs at twice the speed of jogging, और रन करता है जॉगिंग की स्पीड से डबल, तो रनिंग की स्पीड चार है, इनकी स्पीड का रेशियो आ गया। जॉगिंग कई बार होता क्या है, बंदा कभी कार में, कभी बस में, कभी रेल में जाता है, ये रनिंग जॉगिंग करके उसने स्पीड को वेरी कर दिया, कई बार अलग अलग व्हीकल में बिठा देता है, बस यही है मामला। From his home to office he covers half of the distance by walking. अब मैं अगले उस पर बना रहा हूँ, मान लो होम टू ऑफिस वो आधा डिस्टेंस जो है वो कैसे कर रहा है, his home to office he covers half of the distance by walking and the rest by jogging. आधा वॉकिंग पे कर रहा है फिर जॉगिंग पे, तो मैं एक बार यहाँ पर स्पीड लिख लूँ, वॉकिंग जॉगिंग रनिंग, तो आधा वॉकिंग पे यानी कि एक की स्पीड से, और फिर जॉगिंग पे यानी कि दो की स्पीड से। मैं स्पीड को हमेशा नीचे लिखता हूँ, ठीक है, क्योंकि डिस्टेंस या स्पीड और टाइम को नीचे लिखता हूँ, क्योंकि डिस्टेंस को स्पीड और टाइम से डिवाइड ही करना होता है, डिस्टेंस को ऊपर लिखता हूँ हमेशा, ठीक, ऐसे करता है भाई। From his office to home, अब ये ऑफिस से वापस होम आएगा, तो बच्चे क्या करते हैं, इसको वापस ले आते हैं, वापस मत लाओ, इसको आगे ही भेज दो ना, ऐसे होम वन कर दो, उतना ही डिस्टेंस ले लो, चीज़ को अलग लिख लो ताकि सफाई से लिखी जाए। ऑफिस टू होम, पहले ऐसे कई क्वेश्चन आए हैं और करवाए भी हैं आपको। He covers half the distance jogging and the rest by running, आधा वो जॉगिंग से कर रहा है, जॉगिंग बोले तो दो की स्पीड से, और फिर रनिंग से बोले तो चार की स्पीड से, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली एवरेज स्पीड पूछेगा, ये ऐसे ही करता है, अलग अलग डिस्टेंस ऐसे कवर करवा के, ठीक है। What is his average speed in a complete round from his home to office and back to home, है ना, home to office and back home, if the distance between his office and home is दस किलोमीटर, ठीक है, and he walks at the speed of five kilometre per hour. अगर उसकी स्पीड जो है वॉकिंग की स्पीड पाँच है और डिस्टेंस दस किलोमीटर है, तो मुझे एक बात बताओ, एवरेज स्पीड में डिस्टेंस मैटर करता है? सिर्फ रेशियो मैटर करता है। स्पीड हाँ हम ले लेंगे, डिस्टेंस तो मैटर नहीं करता। इग्नोर मारो भाई को, सिर्फ ये देखो डिस्टेंस लेके भी कर सकते हो। वॉकिंग की स्पीड पाँच है तो इनकी स्पीड भी आ जाएगी पाँच दस बीस, ये स्पीड पाँच है, ये स्पीड दस है और ये स्पीड बीस है।
ठीक है, अब हमने करना है बस क्वेश्चन को। तो करने को आप ऐसे भी कर सकते हो मेरे भाई कि इन दो इक्वल डिस्टेंस को होम टू ऑफिस बोल रहा हूँ, अलग अलग स्पीड पर किया है तो फॉर्मूला लगा सकते हो two A B upon A plus B, अगर दो अलग अलग सेम डिस्टेंस को अलग अलग स्पीड पर करे। या फिर आप ऐसे कर सकते हो, चार बराबर डिस्टेंस है तो चारों डिस्टेंस को ऐसा मान लो जो इनसे डिवाइड हो जाए, तो मैंने मान लिया बीस बीस, क्योंकि पाँच दस और बीस से डिवाइड हो जाए, क्योंकि डिस्टेंस बाई स्पीड करना है ना टाइम निकालने के लिए बीस। तो एवरेज स्पीड होती है total distance upon total time, total distance is equal to बीस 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 यानी कि अस्सी डिवाइडेड बाई टोटल टाइम। यहाँ पर कितना टाइम लगा डिस्टेंस बाई स्पीड, अब पता लगा स्पीड को नीचे क्यों लिखता हूँ, पाँच चौके बीस, दस दूनी बीस, दस दूनी बीस, बीस एकम बीस, चार और चार आठ और एक नौ, अस्सी बटे नौ इज़ दी एवरेज स्पीड, अस्सी बटे नौ इज़ दी एवरेज स्पीड। ये राउंड वन में अगर आप नहीं करते तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा है क्वेश्चन डिफिकल्ट है, राउंड वन में एग्जाम में हम ऐसे क्वेश्चन को ना करें तो कोई दिक्कत नहीं है, हम फिर भी इस शिफ्ट के अंदर इक्कीस बाईस तेईस क्वेश्चन कर पाएंगे एक डिसेंट तैयारी वाला। बढ़िया डिसीजन सारे लोग तो चौबीस पच्चीस तेईस चौबीस पच्चीस भी कर पाओगे, ठीक है। इसके अलावा कोई क्वेश्चन अपना बचा नहीं है, ठीक। तो भाई दैट्स इट. ये जो कल वाली वीडियो है जो Toughest Shift वाली इससे पहले बनाई है, उसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, है। और आज वाली वीडियो है ये भी मैं एक playlist बनवा के डाल दूंगा, ठीक है। और एक और वीडियो जो है जो थर्ड Toughest Shift है वो भी मैं आपके लिए लेकर आ जाऊंगा। अगर आपको लगेगा कि उसके बाद मैं और लेकर आऊँ, आपको और फ़ायदा होगा, मैं और लेकर आ जाऊँगा, ठीक है। तीन का तो मैंने खुद ही डिसाइड किया था कि तीन तो पक्का लेकर जाऊँगा एग्ज़ाम से पहले। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। आपको कैसा लगा, कोई फ़ायदा हुआ, कैसा फील हुआ, सब कुछ आप कमेंट करके बताओ, ज़रूर बताया करो भाई, ठीक है। और एक और बात, जो हमारी जो मार्केटिंग टीम है वो हमारे स्टूडेंट ही हैं, आप लोग ही जो अपना प्लेटफॉर्म है उसे बढ़ाओगे। इस सोच के साथ मैं चल रहा हूँ कि मैं जितनी ईमानदारी से पढ़ाऊँगा, जितने ऑनेस्टी से काम करूँगा, जितनी मेहनत करूँगा, तो जो बच्चे हैं वो खुद ही बताएंगे कि यार यहाँ से पढ़कर हमें फ़ायदा हुआ है। तो कभी अगर ऑनलाइन बात चले, बिकॉज आप लोग ही हो जो फैलाओगे, जो अपना प्लेटफॉर्म है वो माउथ टू माउथ ही चलता है, एक बच्चा दूसरे को बताता है, ऐसे ही चलता है। तो कभी कोई जिक्र हो ऑनलाइन या ऑफलाइन और कोई पूछे, ज़बरदस्ती किसी को चेप नहीं होना, कोई पूछे तो आप बता दिया करो, ठीक है, जस्ट मेंशन किया करो, मैं ये बोल रहा हूँ, ठीक है। उससे जो प्लेटफॉर्म है उसे हेल्प मिलेगी, बिकॉज मुझे तो अब आगे पूरी ज़िंदगी यही काम करना है, जितने ज़्यादा बच्चों तक पहुँच पाएंगे उतना ही अच्छा, ठीक है। सो दैट्स ऑल। अगली एक और वीडियो के अंदर मिलता हूँ आपको। अगर इसकी PDF चाहिए तो जो अपना टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा। दैट्स ऑल भाई।